तेजी से बढ़ रही जनसंख्या ने परिवान सेवाओं पर भी भार बढ़ाया है। रोजाना बढ़ रही यात्री संख्या, छुट्टियों के मौसम और त्योहारों के दौरान भारतीय रेल पर भी भारी दबाव पड़ता है। रेलों में अतिरिक्त डिब्बे लगाने पड़ते हैं, विशेश ट्रेनी चलाने पड़ती हैं, जिससे ट्राफिक लोड बढ़ता है। इन्ही जरूरतों को देखते हुए, डबल डेकर ट्रेनों की शुरुआत की गई है। भारतीय रेल ने डबल डेकर ट्रेन की कमियों को दूर करने के प्रयास तेज कर दिये हैं। इस कड़ी में अब कपूर थला कोच रेल फैक्टरी में तेज रफतार डबल डेकर कोच का भी निर्मान किया जा रहा है। भारतिय रेल ने सेमी हाइज स्पीड डबल डेकर कोच तयार करने में सफलता प्राप्त कर ली है ये कोच 160 किलोमेटर प्रती घंटा की रफतार से दौर सकते हैं जो भारतिय रेल के स्पीड अप मिशन के भी अनुकूल है ये नए डबल डेकर कोच पहले के मुकाबले ज्यादा आधुनिक हैं जिन्हें अधेक यात्री क्षमता के अनुरूप डिजाइन किया गया है अब एक कोच में 120 यात्री बैट सकते हैं यात्री की सुगधा के लिए पंक्तियों के बीच ज्यादा चौड़ी गैलरी रखी गई है इन कोच में GPS आधारित यात्री सूचना प्रणाली के साथ LED डिस्टन्स सूचना सिस्टम लगाए गए हैं स्वचालित स्लाइडिंग डोर हैं और हर कोच में मिनी पैंटरी की व्यवस्था की गई है सुरक्षित और आराम देह सफर के लिए इन उन्नत प्यार डेजाइन कोच में एर स्प्रिंग सस्पेंशन सिस्टम है साथ ही ये कोच, CCTV कैमरा और फायर तथा स्मोक सेंसर से लैस है इन डबल डेकर कोच को जल्द ही व्यस्तम मार्गों पर लाया जा रहा है जिससे लंबी वेटिंग की समस्या खत्म होने के साथ यात्री सुरक्षित और अत्याधुनिक रेल यात्रा का अनुभव कर सकेंगे नए भारत की नई रेल, भारतीय रेल